Hello student, this is Akash Sharma और आज हमारा मैथ्स में टॉपिक चलेगा बहुपद। ठीक है, बहुपद के बारे में इस कक्षा में अच्छे से पढ़ेंगे। आइए देखते हैं बहुपद क्या होता है और इसके बारे में अच्छी तरह से ये हम जानते हैं। अब देखिए, आपको दिया हुआ सेवन, उपयुक्त सर्वसमिकाएं प्रयोग करके निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। तो हमें सर्वसमिकाएं प्रयोग करनी है और उनके मान ज्ञात करने हैं। तो आपको क्या दिया हुआ है, निन्यानवे का क्यूब, ये क्या दिया हुआ है, घन, निन्यानवे का क्यूब आपको दिया हुआ है। और यहाँ क्या दिया हुआ है आपको, एक सौ दो, एक सौ दो का क्यूब, और यहाँ दिया हुआ है आपको नौ नौ आठ का क्यूब। इतना आपको समझ में आया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर वन दिया हुआ है निन्यानवे का क्यूब। तो किस तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे, बहुपद में हम इसे अच्छे से सीखेंगे, उसके प्रकार हम क्वेश्चनों को करेंगे। अब देखिए हमें क्या दिया हुआ है, निन्यानवे, तो हम इसको हंड्रेड माइनस वन लिख सकते हैं और क्यूब तो इसके ऊपर है ही। तो आपकी किसका फॉर्मूला बन गया आपका, ए माइनस बी का होल क्यूब का। इसका फॉर्मूला आपको पता है अच्छे से। तो हमने क्या लगा दिया, हंड्रेड का क्यूब माइनस प्लस वन का क्यूब, क्योंकि ये माइनस में था, इसको हमने ले लिया, प्लस थ्री, और ये आ गया हंड्रेड इंटू वन, और ये क्या आ गया प्लस थ्री हंड्रेड, और ये आ गया आपका माइनस वन का स्क्वायर। क्या फॉर्मूला होता है ए प्लस बी के होल क्यूब का, क्या होता है, अब देखते हैं इस तरीके से, ए की क्यूब प्लस बी की cube plus three A square B plus three A B square. इसको हम थ्री को अगर हम कॉमन ले लेते हैं तो भी हमारा इस तरीके से बाहर आ जाएगा। इतना आया समझ में। तो हमने इसके मान को यहाँ पर रख दिया, ए को हमने माना हंड्रेड और बी को माना हमने वन। इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को किया है। अब हमने इसकी क्यूब की तो क्या आ गया, ये आपकी कितनी जीरो आ गई इसमें, one two three four five six. ठीक है, ये आ गया आपका टेन लाख। टेन लाख में से आप वन माइनस करेंगे और आप इसकी इंटू करेंगे, आ गया थर्टी थाउजेंड, तीस हज़ार रुपये, और ये आ गया आपका तीन सौ। फिर आपने क्या किया, इसको माइनस कर लिया एडजस्ट करके, और ये क्या आ गया आपका nine seven zero two nine nine, ये आ गया नौ लाख सत्तर हज़ार दो सौ निन्यानवे आपका इसका आंसर आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आपको सेकंड दिया हुआ था, क्या दिया हुआ था, वन जीरो टू का क्यूब। अब हमें पता है कि ये हमारे किसके पास आता है, अब ये हमारा हंड्रेड के पास पड़ता है, तो हम लिखेंगे हंड्रेड प्लस टू का होल क्यूब, और वही फॉर्मूला हम इसमें लगा देंगे ए प्लस बी का होल क्यूब का। तो A cube B cube plus three A square B और प्लस थ्री ए बी का होल स्क्वायर। इतना आपको पता है। इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, थ्री ए बी हम यहाँ कॉमन ले लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, ए प्लस बी।
इस फॉर्मूले को इस प्रकार भी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये हमारा ऐसे भी बन जाएगा। हमने इसको सॉल्व कर लिया। हम इसकी वैल्यू को यहाँ से रख देंगे, हंड्रेड का क्यूब, टू का क्यूब, थ्री हंड्रेड का क्यूब, ये स्क्वायर आएगा यहाँ पर, और ये टू प्लस थ्री हंड्रेड और ये आ गया आपका बी का स्क्वायर। तो बी आपको क्या दिया हुआ था, टू, ए की वैल्यू क्या थी हंड्रेड और बी क्या था आपका टू। उस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को किया है। अब देखिए यहाँ पर दस लाख प्लस आठ प्लस साठ हज़ार प्लस बारह सौ कितना आ गया आपका, दस लाख इकसठ हज़ार दो सौ आठ, ये आपका आंसर आ गया। अब इसी प्रकार हमें क्वेश्चन नंबर थ्री दिया हुआ है नाइन नाइन एट, नौ सौ अठानवे रुपये। अब इसमें दो रुपये कम है तो हम क्या कर देंगे, थाउजेंड माइनस टू, इतना आपको पता चला इसका क्यूब। अब वही फॉर्मूला हम इसमें लगा सकते हैं ए प्लस बी का होल क्यूब का, A cube B cube plus three A square B और प्लस थ्री ए बी। इस तरीके से लिख सकते हैं A cube plus B cube plus three A B plus three A plus B, इतना आया। अब हमने इसको रख दिया यहाँ पर माइनस एट, ये आ गया आपका सिक्स लाख और ये आ गया ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेल्व थाउजेंड, तो आपका आ गया ये निन्यानवे लाख, ठीक है, ये आ गया आपका करोड़ में आ गया, ठीक है, ये तो करोड़ में आपका आंसर आ गया nine nine four one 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 nine nine two. इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व किया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आइए देखिए क्वेश्चन नंबर एट दिया हुआ है आपको, निम्नलिखित में से प्रत्येक का गुणनखंड ज्ञात कीजिए, ज्ञात कीजिए या कीजिए एक ही बात है। अब क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको दिया हुआ है eight A cube plus B cube plus twelve A square B plus six A B square. Second question दिया हुआ है आपको eight A cube minus B cube minus twelve A square B plus six A B square. Third दिया हुआ है twenty seven minus one twenty five A cube minus one thirty five A plus two twenty five A square. Fourth question क्या है, sixty four A cube minus twenty seven B cube minus one forty four A square B plus one zero eight A B का स्क्वायर। ये आपको क्वेश्चन दिए हुए हैं। अब आइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को हम सॉल्व करते हैं, देखते हैं। A eight A cube plus B cube plus twelve A square B plus six A B square, इतना आपको समझ में आया। और ये फॉर्मूला आपको कौन सा लगाना है, ए प्लस बी का क्यूब, ए प्लस बी का क्यूब हमने लगा दिया तो हमारा आ गया थ्री स्क्वायर प्लस ये आ गया, यहाँ थ्री ए बी लिख सकते हैं और यहाँ ए प्लस बी हम ले सकते हैं। इस क्वेश्चन को हम और सॉल्व करेंगे तो इस प्रकार से इसका आंसर आएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या आया है, टू ए क्यूब प्लस क्यूब, क्योंकि हमने इसको यहाँ से सॉल्व किया है तो आ गया B cube plus three two A square B, यहाँ आ गया three two A B square, ये तीन दूनी छः आ गया आपका, तो छः ए बी स्क्वायर और ये चार तीन बारह, बारह A square B. Question number second दिया हुआ है आपको अब देखिए आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, question number second, eight a cube minus b cube minus twelve a square b plus six a b का स्क्वायर। अब इसको हम क्या करेंगे, इसको हम लिख सकते हैं टू ए क्यूब, क्योंकि टू का क्यूब करेंगे तो आपका एट आता है, तो इस प्रकार से यहाँ पे लिख सकते हैं, प्लस माइनस बी का क्यूब लिख सकते हैं, plus three a two a b square. क्यों, आपका टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आएगा, थ्री इस टू फोर कितना आ जाएगा आपका twelve, minus b plus three two a minus b का स्क्वायर। ये फॉर्मूला लग जाएगा आपका ए प्लस बी का होल क्यूब का। तो आप क्या लिख सकते हैं, टू ए माइनस बी का होल क्यूब। अब हमने पूरे फुल क्वेश्चन को, बड़े क्वेश्चन को छोटी फॉर्म में बदला है, इसमें देख रहे हैं आप क्या करना है, गुणनखंड कीजिए। तो हमने इनके गुणनखंड में इनको बांट दिया। अब क्वेश्चन नंबर आगे नेक्स्ट देखते हैं। देखिए question number third, twenty seven minus one twenty five a cube minus one thirty five a plus two twenty five a square. इतना आपको पता चला। अभी आ गया आपका थ्री का cube plus minus five a का cube plus three into three का square minus five a plus three को हम इसे ले सकते हैं three into three minus five a का स्क्वायर। ये हमने इनको गुणनखंडों में बांट लिया। अब यही फॉर्मूला हमारा था, तो हम इसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं क्या, थ्री ले लिया आपने यहाँ पे, माइनस फाइव ए का क्यूब, इतना आपको समझ में आया। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, sixty four a cube, twenty seven a cube b cube और one forty four a square b plus one zero eight एक सौ आठ ए बी का स्क्वायर। अब हमने क्या, हमें पता है सिक्सटी फोर किसका आता है, फोर का क्यूब होता है, तो हमने ले लिया four a cube. Third twenty seven किसका होगा आपका, थ्री का, तो थ्री बी क्यूब ले लिया, प्लस यहाँ से हम इसको बांट सकते हैं टुकड़ों में, थ्री इंटू फोर ए। अब ये फोर ए का स्क्वायर क्या आ गया आपका सिक्सटी फोर इंटू थ्री, तो हमारा वन फोर्टी फोर ही बैठेगा, माइनस थ्री बी, अब आ गया प्लस फोर ए और ये आ गया माइनस थ्री बी का स्क्वायर, तो थ्री थ्री आपका आ गया नाइन, और ये आपकी इंटू करेंगे तो आपको वन जीरो एट ही आएगा निकल कर। और हमने फॉर्मूला लगाया है ए प्लस बी का होल क्यूब का, तो हमने यहाँ से ले लिया, ये आ गया ए माइनस बी का होल क्यूब, तो फोर ए और आपका ये क्या आ गया थ्री बी, और आ गया आपका four a minus three b का होल क्यूब। इतना आपको समझ में आया क्वेश्चन। ये आपका फॉर्मूला है प्लस में, हम इसको माइनस में भी लिख सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को माइनस में ले आएंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दिया हुआ है आपको क्या, क्वेश्चन नंबर नाइन, सत्यापित कीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन दिया है x x cube plus y cube is equal to x plus y x square minus y x x y plus y square. ये आपका फॉर्मूला हो गया x square plus y square का, और x minus x cube minus y cube का x minus y आप ले लेंगे और आगे प्लस में x square plus x y plus y square. तो दो फॉर्मूले आपके यहाँ से बनते हैं, x cube plus y cube का, तो क्या बनता है x plus Y यहाँ हम ले लेंगे इसके अकॉर्डिंग और अंदर क्या ले लेंगे minus x y plus y, और एक फॉर्मूला हमारा बन जाता है x cube minus y cube का। तो ये क्या हो गया x minus Y, ये क्या हो गया x square plus x y plus y cube. यहाँ माइनस वाले में यहाँ माइनस आएगा और आपकी सारी चीज़ें आगे वाली प्लस होंगी, ऐसे आप याद रख सकते हैं। और x cube plus y cube में आप क्या देखेंगे, यहाँ प्लस होगा और अंदर आपका यहाँ पर माइनस में आएगा। इस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व करके देखते हैं कि हमारा R H S right hand side या लेफ्ट हैंड साइड दोनों इक्वल होंगी। तो x plus Y cube को देखा, x cube plus y cube को देखते हैं तो हमारा फॉर्मूला जनरेट होता है। अब देखिए x plus y x square minus x y plus y square, हमने यहाँ से x common ले लिया और ये आ गया x square minus x y plus y square plus x, क्योंकि हमारा x plus Y था, ये हमने इसके गुणनखंड में इसको तोड़ लिया। इस प्रकार हम इसे लिख देंगे। तो हम इनको कर लेंगे अंदर गुणा, x cube इसको करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस वाई और plus x y square plus y x का स्क्वायर माइनस एक्स वाई का क्यूब स्क्वायर प्लस वाई की क्यूब। तो हमारा आ गया एक्स स्क्वायर प्लस ये हमारे कट गए, ठीक है। इस प्रकार ये एक्स स्क्वायर वाई, देखिए यहाँ से ये कट गया और इस वाले से ये कट गया, तो हमारा क्या बचा x cube plus y cube. क्या आ गया हमारी लेफ्ट हैंड साइड। अब देखते हैं second question, x cube x cube minus y cube is equal to x minus y x square plus y x y plus y square. तो राइट हैंड साइड हमारी क्या हो गई, राइट हैंड साइड। अब x minus y x square plus x y plus y का स्क्वायर, तो x x square plus x y plus y square, और ये हम इसे गुणनखंड में तोड़ लेंगे तो y minus आ गया यहाँ से, इसको यहाँ से गुणनखंडों में हमने दोनों को तोड़ लिया, ये पूरी लाइन आपकी यहीं उतर जाएगी। अब इसकी हम अंदर गुणा कर लेंगे तो एक्स क्यूब प्लस यहाँ से करेंगे तो एक्स स्क्वायर वाई, इसकी इससे करेंगे तो एक्स वाई का स्क्वायर माइनस, अब यहाँ से करेंगे तो एक्स एक्स ये y x square plus minus क्या हो गया माइनस, बीच में हमारा आ गया और ये आ गया आपका एक्स वाई का स्क्वायर, और ये क्या आ गया आपका माइनस, प्लस माइनस क्या है माइनस, तो माइनस आ गया वाई की क्यूब। इतना आपको पता चला। अब देखिए इनमें से हम इसको काट सकते हैं, ये हमारा एक्स स्क्वायर वाला यहाँ से कट जाएगा, ये प्लस का और ये माइनस का ही कट गए, तो हम पे क्या बचता है x cube minus y cube, left hand side. तो आपकी आर एच एस इक्वल हो गई, ठीक है, राइट हैंड साइड के। आपको कैसे पता चला, एक तरफ आपका x plus x cube plus y cube है और एक तरफ है x cube minus y cube, तो आपको पता चला एक साइड हमारी माइनस में आएगी और एक हमारा प्लस में। तो हमारे दोनों फॉर्मूले इसको इंटर रिलेटेड करते हुए चलेंगे आपस में।
अब क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। निम्नलिखित में से प्रत्येक का गुणनखंड कीजिए। हम इनके गुणनखंड करना है किसके। क्वेश्चन नंबर वन दिया गया है आपको twenty seven y cube plus one twenty five z cube और सेकंड क्वेश्चन क्या है sixty four metre cube minus three forty three n cube. इतना आपको पता चला। अब देखिए क्वेश्चन नंबर वन दिया हुआ है twenty seven y cube plus one twenty five z cube. अब हमने इसको तोड़ लिया तो ये आ गया three y cube five z cube इस तरीके से। अब three y plus z five z और ये क्या आया थ्री वाई का cube square minus three y five z plus five z का स्क्वायर। अब ये क्या आया आपका three y plus five z और ये आ गया आपका nine y square minus fifteen y z. अब ये आ गया आपका ट्वेंटी फाइव जेड स्क्वायर। हमने पूरा फॉर्मूला लगा दिया, x plus x square x cube minus plus y cube is equal to x plus y, ये भी आप ब्रैकेट में ले लेंगे, minus x y plus y का क्यूब। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपको दिया गया है sixty four metre cube minus three forty three n cube, तो four metre cube minus three n cube, four m minus n m, ये आ गया आपका फोर एम का स्क्वायर प्लस फोर एम और एन एम। ये हमने पूरा फॉर्मूला खोल लिया वाला, और हमारा क्या आ गया, ये आ गया। अब हमने इसको करा तो four m minus three n और ये आ गया आपका सिक्सटी एम स्क्वायर और ये आ गया आपका ट्वेल्व एम एन, इनके आपस में इंटू हो गई प्लस एन, ये आपका पूरा फॉर्मूला इस तरीके से यहाँ पे जनरेट हो गया। फॉर्मूले को हमने यहाँ से बना दिया है, फॉर्मूला आपको दिख रहा होगा ये वाला, ये फॉर्मूला हमें अच्छे से याद करना है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आता है आपका इलेवन, गुणनखंड कीजिए twenty seven x cube plus y cube plus z cube minus nine x y z. अब देखिए twenty seven x cube plus y cube plus z cube minus ये हमने नाइन एक्स वाई ये दिया हुआ है आपको, तो आप इसे लिख सकते हैं थ्री एक्स क्यूब, इसको y cube plus z cube minus इसको तोड़ के लिख सकते हैं थ्री थ्री एक्स और वाई जेड। और हमने इसको अलग निकाल लिया three x plus y plus z और ये आपका बन गया थ्री एक्स क्यूब और ये क्या आ गया आपका y cube y square plus z square minus three x y इस तरीके से माइनस वाई जेड और वाई और ये आ गया आपका थ्री एक्स। तो आपका क्या फॉर्मूला बना, a cube b cube c cube minus three a b c. तो ए बी सी बना लिया आपने पहले, फिर a square b square c square minus a b minus b c minus c a. तो इसके प्रकार हमने इसमें रख दिया इसको three x plus y plus z nine x square y square z square minus three x y minus z y.
ठीक है, वाई जेड लिख सकते हैं, जेड वाई, और ये थ्री जेड एक्स, ये पूरा फार्मूला हमने इसमें पुट ऑन कर दिया। फार्मूला क्या है आपका, a cube plus b cube plus c cube minus three a b, ठीक है, थ्री ए बी सी तीनों आकार आ गए आपके, और आपने इस फार्मूले को इस तरीके से यहाँ पर खोल दिया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन दिया हुआ है, यदि एक्स वाई जेड बराबर जीरो हो तो दिखाइए कि x square plus y square plus z cube, तीनों क्यूब में ही है, एक्स क्यूब वाई क्यूब और जेड क्यूब आपका थ्री एक्स वाई है। हम जानते हैं कि ये फॉर्मूला हमें पता है। फॉर्मूला क्या है, एक्स प्लस वाई, फिर एक्स स्क्वायर ये स्क्वायर और z square minus x y minus y z minus z x. तो हम जानते हैं x plus z is equal to zero हो तो आप क्या करेंगे, three square x cube y cube और z cube minus three x z equal to zero, और आपने पूरा फॉर्मूला खोल दिया। तो यहाँ आ गया थ्री क्यूब वाई क्यूब और z cube minus three x y z equal to zero. तो आपका ये इधर पहुंच गया, तो आपका क्यूब ये तीनों की cube is equal to three x y z. इतना आपको समझ में आया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपको दिया हुआ है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आपको फोर्टीन भी दिया हुआ है, जिसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये दिया है, क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो इसी प्रकार हमने दोनों को सॉल्व कर लिया। माना ए, ये बी और ये सी, तीनों को फॉर्मूले में हमने पुट कर दिया, और हम जानते हैं कि A B C is equal to zero हो तो हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं, तो हमने इस फॉर्मूले को यहाँ पर पुट ऑन कर दिया। इसी प्रकार क्वेश्चन नंबर सेकंड दिया हुआ है आपको, तो इसमें भी ए बी और सी हमने मान लिया और ए बी सी हमने ये मान के is equal to zero ले लिया। हम जानते हैं कि A B C is equal to zero तो हमारा फॉर्मूला हमारा यही वाला आता है, ए क्यूब बी क्यूब और सी क्यूब, तो थ्री थ्री ए बी सी। इस फॉर्मूले को हमने यहाँ पर पुट ऑन करके इसका आंसर ये आ गया आपका। अब नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दिया गया आपको। नीचे दिया गया है कि आयतों जिनमें इनके क्षेत्रफल दिए गए हैं में से प्रत्येक की लंबाई और चौड़ाई के लिए संभवतः व्यंजक दीजिए। अब क्षेत्रफल दिए गए हैं आपको दोनों के, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और सेकंड। तो फर्स्ट का आपका क्षेत्रफल दिया गया है, आप इसको गुणनखंडों में हमने तोड़ लिया, तो हमारे दो गुणनखंड यहाँ पर बनकर आए five a minus four, five a minus three. इसलिए लंबाई आपकी आ गई, चौड़ाई आ गई, क्योंकि आपकी ये बड़ी है इससे। तो आप क्षेत्रफल देखते हैं, क्षेत्रफल हमारा ये वाला, इसका पूरा फॉर्मूला रख दिया हमने, इनको पुट ऑन करके खोल लिया यहाँ पर फाइव वाई प्लस फोर और सेवन वाई माइनस थ्री, इसलिए लंबाई हमारी ये है और चौड़ाई आपकी ये है। इस प्रकार हम इस क्वेश्चन को किया। अब नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन दिया गया आपको। घनाभों क्यूबिडो जिनके आयतनों के नीचे विमाओं के व्यंजक क्या हैं क्या है। तो आयतन आपका दिया गया है दोनों का, तो आयतन का हमने निकाल लिया, इसको हमने सॉल्व कर लिया, और घन घनाभों की विमाएँ कितनी आ गई आपकी थ्री एक्स और एक्स माइनस फोर, व्यंजक संभव है। अब आयतन आपको सेकंड दिया हुआ है, तो इस प्रकार दिया हुआ है क्वेश्चन। तो हमने क्या किया, फोर के और इसको फॉर्मूले को खोल लिया, फोर के को हमने कॉमन ले लिया और इस प्रकार से हम इसको सॉल्व करते चले गए। तो four k three y plus five और वाई माइनस वन, तो विमाओं के लिए four k three y plus ये और y minus ये व्यंजक संभव है। ये प्रकार हमने क्वेश्चन को किया। ठीक है, तो आज हमने क्या सीखा, हमने सीखा कि हम किस प्रकार से बहुपदों को खोल के उनके रूप में उनके क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं और आसानी से इसको ज्ञात कर सकते हैं। आगे का हम नेक्स्ट क्लास में सीखते हैं। आज के लिए thank you.